So hi everyone, this is Saurabh Thakur and this is one more lecture on literary criticism जिसकी मैं सीरीज चलाई है, ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर्स दे चुका हूं। And this lecture is really really important. Let me tell you, Sir Philip Sidney is a very important literary critic. ठीक है, क्योंकि यहां से Defence of Poesy स्टार्ट तो नहीं होता है, लेकिन still he is somewhere in the race. और उसके बाद आप देखते हैं पर्सी बिशी शैली ने भी poetry के का डिफेंड किया है, उसको डिफेंड किया है। उसकी भी हम बात करेंगे जब हम उस लेक्चर की बात करेंगे, शैली के लेक्चर की। तो फिलहाल Sir Philip Sidney, हालांकि आप अभी तक देख रहे हो, you are already watching my lectures, और आप देख रहे हो कि प्लेटो, एरिस्टोटल, लोंजाइनस, Horace से लेकर हर एक इंसान अपने व्यूज दे रहा है poetry से रिलेटेड। ठीक है, इसमें कुछ लोग और भी है, जैसे कि प्लोटिनस है, सर थॉमस एक्विनस है, इब्न रशद है, कई लोग हैं, उन्हें मैंने अपने नोट्स में कवर किया है और I will provide you notes once I complete this particular series, lecture series of literary criticism. I will provide you notes. Check the link in the description. Already literary theory, cultural studies, major works की लिस्ट मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप ये लेक्चर काफी टाइम बाद देख रहे हो तो आपको literary criticism के भी नोट्स मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, है ना, बोला भी नहीं जा रहा डिस्क्रिप्शन तो अब जैसे सब्सक्राइब माय चैनल <laughs> उस तरह से। खैर चलो स्टार्ट करते हैं। ये टोपा थोड़ा सा झिलमिल आएगा यहाँ पे, थोड़ा सा आपने कर लेना है एडजस्ट, क्योंकि ग्रीन कलर है, थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। हाँ, गर्मी तो नहीं है, सर्दी बहुत है, हीटर साथ में चला है, बाहर बर्फ गिर रही है, तो क्या करें, फिर भी लेक्चर बनाना पड़ता है, मजा आता है। तो Sir Philip Sidney बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वाला लेक्चर है आज हमारे लिए। poetry को किस तरीके से डिफेंड करते हैं सिडनी जी, और डिफेंड कैसे करेंगे, कुछ लोगों ने गालियां मारी होगी तभी डिफेंड करेंगे। तो जैसे कि प्लेटो है, प्लेटो ने बहुत गालियां मारी, बहुत बुरा भला कहा पोएट्स को, तो उसी का एक जवाब है, एक काउंटर अटैक है जो ये देना चाहेंगे। ठीक है, तो Sir Philip Sidney, हाँ जी, he was an English poet obviously. ये आप देख सकते हैं एलिजाबेथ, एलिजाबेथन एज का ये बंदा है, स्कॉलर, कोर्टियर, सोल्जर। हाँ जी, सोल्जर बहुत जरूरी है। ऐसा मैंने सुना था शायद कि सर, Sir Philip Sidney जो है वो युद्ध में सोल्जर्स को पानी पिलाते पिलाते उनकी शायद डेथ हुई थी, कुछ ऐसा मैंने सुना है। तो बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हैं, आप जरूर इनकी बायोग्राफी में एक बार जाइएगा। बायोग्राफी में इतना लेकर नहीं आया हूं आपके लिए, क्योंकि जो चीजें इंपॉर्टेंट है वही आपके लिए लेकर आया हूं UGC NET के लिए। हाँ जी, तो मोस्ट प्रोमिनेंट फिगर ये रहा था एलिजाबेथन एज का। चलो आगे चलते हैं। हाँ जी, मेजर वर्क्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सबसे पहले एस्ट्रोफेल एंड स्टेला, ये कई बार एग्जाम में आता है, हो सकता है इसकी क्रोनोलॉजी पूछी जाए, ये क्रोनोलॉजी है इसकी, ठीक है। तो 1591 में एस्ट्रोफेल एंड स्टेला आया है, it was a sonnet sequence, ठीक है। अब इसमें कितने सोनेट्स थे? 108 सोनेट्स थे और 11 सॉन्ग्स थे, ठीक है, ये याद रख लेना है।
हाँ, ठंड में हाथ भी नहीं चल रहे, पर still I hope you will understand my और comprehend my handwriting. Astrophel and Stella 1591, very important. Then the Countess of Pembroke, Arcadia जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं, that is in 1593 में पब्लिश हुआ। It was a pastoral romance. इसके जॉनर्स भी याद रखना, क्योंकि पिछली बार लास्ट टाइम NET में ये पूछा गया था कि किसके जॉनर्स क्या है। गर्मी ज्यादा लग गई, एक तो पैकिंग मैंने इतनी ज्यादा की है ना, तो उस वजह से। The Countess of Pembroke's Arcadia, ठीक है जी, इतना याद रख लेना है। The Defence of Poesy जिसे आज हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, 1595 में पब्लिश हुआ। It was a treatise, ठीक है, मतलब कि एक हिसाब से प्रोज वर्क था। Also known as the Defence of Poesy भी इसे कहते हैं, एन Apology for Poetry भी इसे कहा जाता है, ये चीज याद रख लेनी है। The lady of मे, इसका एक मैस्क था, एक प्ले था, जो कि ईयर मुझे लगता नहीं है इसका इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिर भी ये याद रख लेना है that it was one act play और masque written by whom, Sir Philip Sidney, right. चलो आगे चलते हैं। मेजर वर्क्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी क्रोनोलॉजी याद कर लेना। वैसे नोट्स में भी सब प्रोवाइडेड है, लेकिन नोट्स में कुछ चीजें एक्स्ट्रा है, कुछ एक्सप्लेनेशन आपको अच्छी मिलेगी, इसमें तो मैं क्रक्स लेकर आता हूं। तो Astrophel and Stella the first, ये मैं चीज आपको बता चुका हूं, first of the famous English sonnet sequences. The Countess of, ये जो अर्काडिया है इसके बारे में थोड़ा सा मैं बताऊंगा। By far Sidney's most ambitious work was as significant in its own way as his sonnets. The work is a romance, जो मैं बता चुका हूं, रोमांस है दैट कंबाइंस पेस्टोरल। पेस्टोरल आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो मैं बता देता हूं, जिसमें नेचर से रिलेटेड कोई चीजें होती है, जंगल, मैदान, फूल, पौधे, उनसे रिलेटेड जो चीजें होती है उसे पेस्टोरल हम कहते हैं। तो एकलोग्स भी आप कह सकते हो पेस्टोरल, लेकिन इसमें भी डिफरेंसेस है, लेकिन मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। तो पेस्टोरल एलिमेंट्स जो है इसमें पाए जाते हैं with a mood derived from the Hellenistic model. इस मॉडल से इसने, इसका जो मॉडल है हेलेनिस्टिक मॉडल पे काम किया है इस वर्क में, अर्काडिया में, ऑफ हेलियोडोरस। हेलियोडोरस कोई बंदा होगा, उसी का हेलेनिस्टिक मॉडल है, इतना याद रखना हमारे लिए काफी है। हाँ जी, एन Apology for Poetry और Defence of Poesy very important. सारे व्यूज आपको बताऊंगा इसके क्या थे, किसके बारे में। अब इसको गुस्सा कहां से आ गया ना कि ये स्टीफन गोसोन जो बंदा था ना, गोसन, गोसन या गोसोन जो भी है, स्टीफन गोसोन, इसने एक वर्क लिखा द स्कूल ऑफ अब्यूज, गालियों का स्कूल। <laughs> तो ऑब्वियसली अगर स्कूल ऑफ अब्यूज है तो कुछ ना कुछ गालियां तो दी होगी। गालियों का मतलब ये नहीं है कि जो हम गालियां देते हैं, गालियों का मतलब है किसी को क्रिटिसाइज करना नेगेटिवली। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं that criticism is not only negative, criticism can be positive as well. If I am criticizing someone, it doesn't mean I am telling only negative things. हो सकता है मैं उसकी तारीफ भी कर रहा हूं। क्रिटिसाइज का मतलब है एक एनालिसिस करना। तो अब्यूज किया है तो इसका मतलब कुछ, इसका ईयर इंपॉर्टेंट है ना, ये याद रखना। हाँ जी, तो यहां से जब अब्यूज किया तो उसने टारगेट किसको किया, सिडनी को, ठीक है। सिडनी के कुछ उसने इमेजिनेशन पे बड़ा कुछ थोड़ी गालियां वगैरह जो भी उसको क्रिटिसाइज किया, उसके रिस्पॉन्स में सिडनी ने ये लिखा द Defence of Poesy जो हमारे पास है।
हाँ जी, तो थोड़ा सा इसकी बात करें, 1580 में ये लिखा गया है द Defence of Poesy, और 1595 में पब्लिश हुआ, बता चुका हूं। After his death it was published posthumously. It is generally believed that he was at least partly motivated by Gosson, ये मैं बता चुका हूं। Former who dedicated his attack on English stage to Sidney. Sidney को अटैक किया इसने इंग्लिश स्टेज पे, मतलब कि इंग्लिश में जो प्लेस वगैरह लिखे जाते थे कुछ उस पे, तो लेकिन उसको डेडिकेट किया सिडनी को। तो सिडनी कहाँ चुप रहने वाला था भाई, हैं? सिडनी तो सर था ना, सोल्जर था। अब सोल्जर जो होता है स्ट्रांग होता है, यही वाला आइडिया आगे आएगा poetry से रिलेटेड, ये कुछ ऐसा स्ट्रॉन्ग आइडियाज देगा। द Defence of Poesy, ठीक है, ये मैंने लिखा है। But Sidney primarily addresses more general objections to poetry. लेकिन प्राइमरीली बात क्या करता है ना, ऑब्जेक्शन जो इसको थे वो किससे थे, शिकायत किससे थी, असली शिकायत प्लेटो से। हालांकि कहीं ना कहीं इसको एक मोटिवेशन हम कह सकते हैं, चाहे नेगेटिव एनकरेजमेंट उसे हम कहें या पॉजिटिव, जैसी भी थी, वो कहां से मिली, स्टीफन गोसन से लिखने की। लेकिन ही primarily refutes the ideas of Plato. जो प्लेटो ने poetry के बारे में गलत बातें बोली है उसका एक जवाब देने का इसका मकसद है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ जी, तो ये थोड़ा सा आपने नाम याद रख लेने हैं। सिडनी स्टेट्स देर आर, वो ये बोलता है कि तीन काइंड्स की, there are three kinds of poetry. पहली है रिलीजियस, दूसरी है फिलोसॉफिकल, तीसरी है इमेजिनेटिव। इतने नाम याद रख लेने हैं, ठीक है। रिलीजियस क्या होती है, विच इमिटेट, जो कि नकल करती है इनकंसीवेबल एक्सीलेंसीज ऑफ गॉड, ऐसी एक्सीलेंसीज गॉड की ऐसी क्वालिटी जिसे कंसीव नहीं किया जा सके, ठीक है, वो है हमारी रिलीजियस। मतलब कि भगवान के बारे में जो कुछ भी है, इतना इतना इनकंसीवेबल, इतने टफ वर्ड्स में जाने की जरूरत है नहीं। कंसीव तो एक हिसाब से ये होता है किसी चीज को प्राप्त करना या पैदा करना, कुछ इस टाइप का। हाँ जी, तो फिलोसॉफिकल poetry होती है और तीसरी इमेजिनेटिव poetry होती है। अब इमेजिनेटिव poetry को कौन लिखता है, जो अच्छे सही पोएट्स होते हैं, वो टीच एंड डिलाइट। हाँ जी, तो टीच एंड डिलाइट जो है आप देख पा रहे होंगे और सोच पा रहे होंगे, if you have watched my previous lectures, तो Horace talks about this teach and delight, जहां तक मुझे याद आ रहा है। और साथ में लोंजाइनस भी कुछ ऐसी बात करता है कि जो चीजें सबलाइम है वो सबलाइम कैसे होगी, जब हम टीच भी करेंगे डिलाइट भी करेंगे। तो शायद ये मैं भूल रहा हूं लोंजाइनस का है या Horace का है, क्योंकि मैं लेक्चर्स एक बार बना देता हूं, उसके बाद मेरे लिए वो खत्म हो गई चीज, मैं अपने माइंड में ज्यादा स्ट्रेस नहीं डालता कि उसको याद करना है। आपने वो लेक्चर्स नहीं देखा है तो देख लो, आपको इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, ठीक है। literary criticism की अलग से प्लेलिस्ट है, आप चैनल पे जब जाओगे, जब आप चैनल पे जाते हो ऊपर लिख के आता है बड़ा कुछ कम्युनिटी वगैरह वगैरह, प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट पे आप जाइए, वहां पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। चलो आगे चलते हैं। हाँ जी, ये विलियम स्टिगेंट जो भी है, इसका नाम रख, याद रखने की जरूरत है नहीं, लेकिन फिर भी कई बार कहीं आ जाए एग्जाम में तो आपको एकदम से याद आ जाएगा। इसने कुछ बातें बोली है। He was a Cambridge educated translator, poet and essayist, writes in his essay, इसने एक एसे लिखा है Sir Philip Sidney के नाम से, ठीक है, that Shelley's Beautifully written Defence of Poetry is a work which, अब इसने शैली के बारे में बात की है, ठीक है, philipsidney से ही इन्फ्लुएंस होके शैली ने भी लिखा है। तो शैली के बारे में बात करता है कि beautifully written Defence of Poetry is a work which analyse, analyzes the very inner essence of poetry and the reason of its existence. वो क्या करता है, इनर एसेंस की poetry का एक एसेंस क्या है, उसका एसेंस का मतलब है कि उसका मीनिंग क्या है, उसकी जरूरत क्या है, है ना, तो उसको एनालाइज करता है। And reason of its existence की poetry क्यों होनी चाहिए, its development from and operation on the mind of man, कि इसकी डेवलपमेंट कैसे होती है इंसान के माइंड से और कैसे वो काम करता है, ये चीजें। थोड़ा सा कोटेशन बोलिए, हो सकता है कहीं कोटेशन आ जाए, इतना इंपॉर्टेंट ये मुझे नहीं लगा, पर फिर भी मुझे लगा कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है भाई, आ सकता है, कुछ पता नहीं लगता। हाँ जी, what is at stake in Sidney's argument is a defence of poetry's nobility. हाँ जी, तो मेन इसका जो मकसद है डिफेंड करना है इसने किस चीज को, poetry की नोबिलिटी को इसने डिफेंड करना है, ठीक है। The significance of the nobility of poetry is its power to move readers to virtuous actions. Nobility जो होती है ना poetry की, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, उसकी पावर जिससे कि वो रीडर्स को मूव करता है, क्या करने के लिए, अच्छे एक्शंस के लिए। वर्चुअस क्या होता है, अच्छा, ठीक है, जो कि नो, नोबल, वर्चुअस, जिसमें हाई मॉरल वैल्यूज हो, उन चीजों को, उन एक्शंस को करने के लिए रीडर्स को वो मूव करता है, यानी इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है, वो होती है poetry की नोबिलिटी। poetry में नोबिलिटी होगी, उसमें कोई बात होगी, कोई मीनिंग होगा, तभी तो इंसान कुछ अच्छा काम कर पाएगा ना उसको पढ़ के, तो वो बात है। True poets must teach and delight. हाँ जी, तो ये क्या बोलता है कि जो सच्चे पोएट्स है, असली पोएट्स है, उनको टीच भी करना चाहिए, मतलब वो आपको कुछ सिखाए भी और मजा भी दे, pleasure. A view that dates back to Horace. हाँ जी, तो Horace ने ही ये बात बोली है, ठीक है। उसके बाद लोंजाइनस के भी लगभग ऐसे आइडियाज है जिसको वो कहता है कि ऐसी ऐसी चीजें करने से आप किसी भी चीज को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना सकते हो, यानी कि सबलाइम। लेक्चर देख लेना। It was England's first philosophical defense in which he describes poetry's ancient and indispensable, मतलब कि बहुत ही जरूरी प्लेस इन सोसाइटी। ये बताता है कि poetry का जो है वो क्या प्लेस है सोसाइटी में, कितना इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करती है। इट्स मिमेटिक नेचर, मिमेटिक यानी कि इमिटेशन, जब हम किसी की नकल करते हैं, जो कि एरिस्टोटल ने भी कहा है। प्लेटो ने क्या कहा आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। प्लेटो ने कहा कि ये तो जी नकल है बस, किसी नकली चीज की, मतलब कि कोई चीज है जो पहले भगवान के दिमाग में आ रही है, फिर आर्टिस्ट के दिमाग में, फिर उसकी नकल करके पोएट हमें दे रहे हैं, तो फालतू की नकल है। फिर एरिस्टोटल ने बोला कि ठीक है नकल है, लेकिन वो एक सीरियस एंड कंप्लीट एक्शन की नकल है, नोबिलिटी की है, और जो एक इंसान के जो अच्छे थॉट्स है, उसका अच्छा कैरेक्टर है, नोबिलिटी ऑफ थॉट, वहां भी नोबिलिटी आ गई, उसकी इमिटेशन है। तो इसमें कोई बुरी बात नहीं कि अगर हम किसी की इमिटेशन करके कुछ कर रहे हैं।
तो इसी ने, इसने भी इसी, इसकी यही बात की कि मिमेटिक नेचर है, आगे अभी पता लगेगा आपको। And its ethical function. He reconfigures Plato's argument against poets by saying, हाँ, तो प्लेटो की आर्ग्यूमेंट के अगेंस्ट ये बात बोलता है कि जो पोएट्स है दे आर लीस्ट लायर्स, मतलब कि सबसे कम झूठ बोलते हैं पोएट्स। वो कैसे बोलते हैं वो अभी आपको आगे पता लगेगा। उससे पहले ना मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूं, मुझे माफ करना, पिया तो मैंने पहले भी था लेकिन बोलते बोलते गला सूख जाता है। Actually I am suffering from typhoid since a long time, तो बट स्टिल मैं कोशिश करता हूं कि मैं हर वो काम कर पाऊं जो मैं कर रहा हूं या जो मुझे करना चाहिए। बीमारियां तो चलती रहेगी but still we have to do. हालांकि अभी रिकवर नहीं हुआ हूं but still I am trying और हो जाएगा। तो इसीलिए इतनी एनर्जी बोलते वक्त मतलब एनर्जी बहुत लूज हो जाती है। हाँ, जो डिसेंडिंग फ्रॉम एरिस्टोटल, एरिस्टोटल से इसने एक आइडिया लिया सिडनी ने, क्या, when stating that the poet never affirmeth, ठीक है, मतलब कि एरिस्टोटल ने भी ये बात बोली है कि आप पोएट को कैसे गलत बोल सकते हो, वो कुछ अफर्म कर ही नहीं रहा है, वो किसी चीज की श्योरिटी दे ही नहीं रहा है, वो सिर्फ आपको एक आइडिया दे रहा है कि हाँ ऐसा हो सकता है या फिर ऐसा होना चाहिए। This is the thing and this thing should be in this way, that is what a poet says, that is what a poet recommends, right. तो मतलब कि when a poet never affirms, so how can he be a liar? जब वो कुछ किसी चीज को किसी श्योरिटी दे ही नहीं रहा है तो वो झूठा कैसे हो सकता है? यही आइडिया आगे आएगा। एरिस्टोटल का ही एक आइडिया था जो सिडनी ने आगे लिया, इसने भी इसी तरीके से डिफेंड किया जैसे एरिस्टोटल ने डिफेंड किया था प्लेटो के रिमार्क्स को। तो makes the claim that all statements in literature, फिर ये बोलता है कि लिटरेचर में जितनी भी स्टेटमेंट्स है हाइपोथेटिकल है, मतलब कि अज्यूम की गई है, और स्यूडो स्टेटमेंट्स है, स्यूडो यानी कि फॉल्स, फॉल्स स्टेटमेंट्स है, कुछ नहीं है, कुछ भी अफर्म नहीं कर रहा है पोएट। आगे आएगा, अच्छी चीज है। हाँ जी, ये इंपॉर्टेंट चीज है थोड़ी सी। He explains that tragedy is not bound to history और the narrative but to laws of poesy. Tragedy के बारे में, प्ले के बारे में भी थोड़ी सी बात करता है इस बुक में ये, लेकिन फिर भी मैंने उस पर इतना फोकस नहीं किया है। He explains that tragedy is not bound to history. होता है कि ट्रेजेडी जो है वो हिस्ट्री में बाउंड नहीं है, कहीं बंधी नहीं है इतिहास में और the narrative, but to laws of poesy, मतलब कि poetry के जो रूल्स है उसको वो फॉलो जरूर करती है या करना चाहिए, ठीक है। जरूरी नहीं है कि वो हिस्ट्री से लेकर कुछ आए या फिर हिस्ट्री में कहीं बंद ही रहे, हाँ, लेकिन पोएजी के जो रूल्स है वो जरूर फॉलो करना चाहिए। तो Sidney employs a number of strategies to assert the proper place of poetry, की poetry का क्या प्लेस होना चाहिए। For instance he argues against the way in which poetry was misaligned with youth. ये बोलता है कि poetry को आप यूथ से मत जोड़ो, यानी कि एफेमिनेट, एफेमिनेट ऐसे मर्द जिनमें औरतों की क्वालिटीज होती है, या फिर औरतों वाली क्वालिटी, औरतों को कमजोर समझा जाता है जैसा कि सोसाइटी में। तो इसने कहा कि यार ऐसी चीजों से रिलेट मत करो poetry को। एंड द टिमोरस, टिमोरस मैंने आपके लिए यहाँ पे इसका मीनिंग भी ले आऊं, नर्वसनेस। टिमोरस होता है मतलब कि जैसे हम देखते हैं लड़कियां थोड़ी सी नर्वस भी रहती है, डरती भी है और कमजोर भी होती है फिजिकली, ऐसा माना जाता है। मेरा ऐसा व्यू नहीं है, मैं तो फेमिनिज्म पे भी आपको लेक्चर दिया ही है, कुछ नहीं है ये सारी माननी। हाँ, कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि बायोलॉजिकल डिफरेंसेस आर देयर, अगर फिजिकली विमेन वीक है तो they are and they have to accept it. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम हर चीज में कहें कि हाँ वो तू फिजिकली वीक है तो तू हर चीज में वीक है तो कुछ भी नहीं कर पाएगी, ये गलत बात है, ठीक है। विमेन में जो क्वालिटीज है, जो कैपेबिलिटीज है वो मेन में नहीं है, और जो मेन में है वो विमेन में नहीं है। इस डिफरेंस को अगर हम पॉजिटिवली लें तो कभी भी इनइक्वालिटी होगी ही नहीं, लेकिन हम इसको पॉजिटिवली नहीं लेते, हम इसको नेगेटिवली लेते हैं और हम कहते हैं कि नहीं नहीं हम भी, हमने भी तुम्हारी तरह ही बनना है। हमने पहले औरतें मर्दों को वो करती थी कॉपी, अब मर्द भी औरतों को कहीं ना कहीं कॉपी करने लग गए हैं। रणवीर सिंह की अगर आप फोटोज देखें तो फिर भी हाँ जी। तो वैसे एक मैं कई बार सोचता हूँ कि लड़कियां लड़कों के कपड़े, मतलब वैसे तो लड़के और लड़कियों का कपड़ा कुछ ऐसा डिफाइन है नहीं, वो तो सोसाइटी ने डिफाइन किया है, लेकिन पैंट शर्ट जब लड़कियां पहनती तो वो कूल लगता है। लेकिन अगर लड़के लड़कियों वाले कुछ डांस करते हैं, ऐसा शायद गिरीश कर्नाड का भी कोई एक प्ले है जिसमें कि भरतनाट्यम लड़का कर रहा होता है, उसमें लड़कियों की तरह मतलब थोड़ा नजाकत वाले एक्सप्रेशन होते हैं, तो उसमें वो लोग उसे नहीं करने देते, उसका पापा उसको नहीं करने देता है कि ये काम बेकार है और सोसाइटी में भी उसकी कोई इज्जत नहीं होती है। So he has to suffer a lot to become that dancer. एक बेली डांसर भी है, यूट्यूब पे मैंने देखा था, he is a man and belly dance इतना अच्छा करता है कि लड़कियों को भी पछाड़ दे, लेकिन उस चीज को बुरा माना जाता है और उसमें लड़के की बेइज्जती होती है। तो अगर कहीं ना कहीं लड़कियों की भी बेइज्जती हो रही है किसी ना किसी चीज को लेके, तो लड़कों की भी होती है। लड़कियां अगर लड़कों की तरह बिहेव करे, ब्रो ब्रो लग जाती है एक दूसरे को बोलने, अब तो ब्रो ब्रो का बड़ा चलन चला है, तो लड़कियों को ये समझा जाता है कि यार ठीक है कूल, शी इज कूल. अगर लड़का ऐसा कुछ करे तो बोलते हैं नहीं ये तो, ये तो छक्को वाली हरकत कर रहा है। तो ऐसी चीजें सोसाइटी में अभी भी है, पता नहीं इस इन डिफरेंसेस को क्यों नहीं समझते और क्यों इसको पॉजिटिवली नहीं लेते, मुझे समझ नहीं आता है। खैर आने वाले टाइम में सारी चीजें सही होगी ऐसी हम उम्मीद करते हैं। अब मैं कहां से कहां पहुंच गया, देखो लिटरेचर चीज ही ऐसी है, कहां से कहां ले जाती है इंसान को। फिर किस बात के लिटरेचर अगर आप कहां से कहां नहीं गए। ही डज, इसलिए तो मैं लिख के ले आता हूं क्योंकि मैं बीच में भूल जाता हूं। He does so by introducing the idea that poetry is the companion of camps. ठीक है, ये कहता है कि poetry जो है वो कैंप्स की कंपेनियन है। इसका मतलब है कि by invoking the heroes of ages past, मतलब कि वो हीरोज का काम है। जो लोग poetry लिखते हैं दे आर एक्चुअल हीरोज, और हीरो बनने के लिए करेज चाहिए। ठीक है, सिडनी जो था वो एक खुद एक सोल्जर था, इसीलिए वो इसको कहता है कि जो, जो पोएम लिखते हैं या जो पोएट्स होते हैं दे आर सोल्जर्स, ठीक है, और उनमें करेज होता है। तो मतलब कि एक poetry जो है वो एक ऐसा आर्ट है जिसे करेजियस पीपल ही कर सकते हैं, जो कि करेजियस और हिम्मत वाले लोगों का काम है, फालतू बंदों का काम नहीं है, ठीक है। तो ये बात ये कहना चाह रहा है, इसलिए कह रहा था इसे, इसे एफिमिनेट मत किया जाए। वैसे तो एफिमिनेट होना कोई बुरी बात नहीं है, दिस इज नेचुरल। अगर लड़कियां नहीं होगी ना घर में तो सब आपस में काट कूट के मार देंगे सबको। तो इमोशंस जो है ना उसका होना बहुत जरूरी है लाइफ में। अगर हर चीज आप रैशनल माइंड से करेंगे तो भी गड़बड़ हो जाएगा। Poetry versus philosophy and history, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। इसमें ये poetry को फिलोसफी और हिस्ट्री से कंपेयर करता है इस बुक में, डिफेंस ऑफ पोएजी में। अब ये बोलता है जी कि हिस्टोरियंस जो है ना, हेयरसे, हेयरसे का मतलब होता है अनवेरीफाइड इंफॉर्मेशन, ऐसी इंफॉर्मेशन जिसके कोई सबूत नहीं है, ठीक है। अब हिस्टोरियंस क्या करते हैं, पास्ट के बारे में लगे रहते हैं, ऐसी चीजें। अब क्या पता भाई अकबर था कि नहीं, उसने अनारकली को चिनवाया कि नहीं, किसने देखा, जंगल में मोर नाचा किसने देखा। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, कोई भी हिस्ट्री है, हम सिर्फ उसका अंदाजा लगाते हैं कि हाँ ये चीज अगर कुरुक्षेत्र की मिट्टी लाल है तो शायद यहां पे युद्ध हुआ होगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज गलत भी हो सकती है, क्योंकि खून का रंग मिट्टी में आज तक रहना ये अपना आप में एक अचंभा है, तो ये मिरेकल है एक हिसाब से। तो इसका मानना था कि जो हिस्ट्री है वो बस पास्ट में ही लगे रहते हैं और ऐसे फैक्ट्स पे काम करते हैं जो वेरीफाइड है ही नहीं, है ना, तो इसीलिए वो कुछ खास है नहीं, पास्ट में ही फंसे रहते हैं हिस्टोरियंस। और फिर ये फिलोसोफर्स की बात करता है कि फिलोसोफर्स तो जैसे हम बोलते हैं ना, कई बार हम ज्यादा बोलते हैं तो मेरे घर वाले बोलते हैं तो ज्यादा फिलोसफी ना झाड़, चल निकल यहां से, चल चल निकल, चल बाप को मत सिखा <laughs> वो वाली बात। लेकिन बात यह है कि फिलोसोफर्स जो है वो फ्यूचर की बहुत बात करते हैं, फ्यूचर फ्यूचर भी ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन वो प्रेजेंट पे ध्यान नहीं देते हैं, ना पास्ट पे ध्यान देते हैं। ऐसा सिडनी का मानना है, ठीक है। और हिस्टोरियंस जो है, हिस्ट्री से जो रिलेटेड चीजें वो पास्ट पे ही लगे रहते हैं, उनको प्रेजेंट फ्यूचर से कुछ नहीं लेना, पास्ट में ही घुसे हैं, गड़े मुर्दे उखाड़ रहे हैं। लेकिन जो पोएट्स है ना, पोएट्स, पोएट्स है ना जो, वो है बंदे हर कुछ, वो क्या करते हैं, वो पास्ट की चीजों को भी लेकर आते हैं, जैसे कि रिकलेक्शंस एंड ट्रैंक्विलिटी वर्ड्सवर्थ की अगर हम बात करें, उसको भी वो ब्यूटीफाई कर देते हैं, साथ में प्रेजेंट में तो रहते ही है और साथ में फ्यूचर का भी आपको बहुत कुछ बताते हैं कि आने वाले टाइम में ऐसा। बहुत सारे पोएट, पोएम्स ऐसी लिखी गई है जिसमें फ्यूचर की बहुत सारी बातें हैं। आप यूटोपियन चीजों की बात कर लो, यूटोपियन थीम पे जो चीज लिखी जाती है उसमें फ्यूचर की इमेजिनेशन है सारी। सुपरनेचुरलिज्म की अगर हम बात करें उसमें सारी इमेजिनेशन है, तो मतलब कि पोएट्स जो है ना, अब यहां क्या बोलता है, poets have the ability to remember and paint the past while philosophizing about the future. मतलब पास्ट को भी पेंट कर सकते हैं और साथ में फ्यूचर को भी फिलोसोफाइज कर सकते हैं। ठीक है, फिलोसफी भी है poetry में और साथ में पास्ट भी है, प्रेजेंट भी है, poetry भी है। मतलब poetry में हिस्ट्री भी है, फिलोसफी भी है, हर मेडिसिन, हर चीज है, लॉ, हर चीज है। तीसरा वो लॉ को भी थोड़ा कंपेयर करता है, लेकिन लॉ को वो ऐसे ही मानता है, मतलब थोड़ा सा इतना याद रख लेना कि इसने poetry को फिलोसफी हिस्ट्री से तो किया ही है, साथ में लॉ से भी कंपेयर किया है। ठीक, Sidney does recognise the importance of both history and philosophy. हाँ ठीक है, इंपॉर्टेंस है, मानता हूं मैं, सिडनी बोलता है, but maintains that poetry represents an artistic perspective of both. Poetry जो रिप्रेजेंट करती है आर्टिस्टिक पर्सपेक्टिव दोनों का, हिस्ट्री का भी फिलोसफी का भी। समझ गए? आगे चलो। हाँ जी, ये इंपॉर्टेंट है जी, थोड़ा सा लेक्चर लंबा हो जाएगा लेकिन पूरा देखना, मजा आ जाएगा और सारी चीजें क्लियर हो जाएगी, पिछली भी अगली भी, क्योंकि पोएट है ना अगला बंदा, सब कुछ क्लियर करके जाएगा। आंसर, हाँ जी, कुछ बोलते हैं ना लांछन लगाए जी, आरोप, आरोपों को खारिज कर रहा है। There were some charges against poetry put by Plato primarily, तो उनको ये इसने खारिज करना है। कैसे करेगा? पहला जो आरोप है poetry पे वो है that there are other kinds of knowledge more fruitful than poetry. भाई और भी चीजें हैं poetry के अलावा, अब क्यों poetry में फंसे हो, और भी इससे अच्छी अच्छी चीजें हैं। ये एक आरोप है poetry पे जिसका जवाब देगा सिडनी। तो Sidney states that the greatest gifts bestowed upon human beings are oratio, मतलब कि ओरेटरी, पब्लिक स्पीच से रिलेटेड स्पीच एंड रीजन। ठीक है, कि जो गिफ्ट है ना ह्यूमन बींग्स को, वो है पब्लिक स्पीच की, रीजन की, poetry की, राइटिंग की। ये जो गिफ्ट्स है ये दी गई है ह्यूमंस को सिर्फ। It is poetry which most polishes the gift of speech and it far exceedeth prose on two accounts. ये बोलता है कि एक poetry ही एक ऐसी चीज है जो हमारी इन गिफ्ट्स को पॉलिश करती है। अगर इतनी सारी गिफ्ट्स हमें मिली है, अगर हम उसका कुछ लिखेंगे नहीं, if we do not write, if we do not speak, if we do not sing और dance, so how can we polish the gifts with which we are born? जो हमें गिफ्ट्स मिली है, खुदा ने दी है या फिर माँ बाप ने दी है या फिर नेचर ने दी है, poetry उसको पॉलिश करती है। ठीक है, प्रोज को भी करती है। कैसे? इट एंजेंडर्स, मतलब कि किसी चीज को उत्पन्न करना, पैदा करना, किसी चीज में कोई चीज डालनी। ये डिलाइट उत्पन्न करती है बिकॉज ऑफ इट्स मेटिकुलस, मतलब कि माइनर, बहुत ही माइन्यूट डिटेल्स जो है, जब माइन्यूट डिटेल्स और माइन्यूट तरीके से हम वर्ड्स को अरेंज करते हैं, ठीक है, वो चीज जो है ना हमें डिलाइट पैदा करती है and therefore it is memorable, इसीलिए वो यादगार भी रह जाती है। poetry एक ऐसी चीज है जो हमें हमेशा याद रहती है, यादगार पल होते हैं। अब जब हम उसे पढ़ते हैं तो हम उसमें खो जाते हैं, हमें वो हमेशा हमेशा के लिए याद रह जाती है, ठीक है। तो since knowledge depends on memory, knowledge जो है वो मेमोरी पे डिपेंड है, poetry has an affinity with memory. तो ऑब्वियसली अगर नॉलेज भी तभी होगी ना जब आप कुछ चीज याद रख पाओगे, और याद कैसे रख पाओगे? जब आप poetry पढ़ोगे, ठीक है। तो poetry की बहुत अच्छा रिश्ता है नॉलेज से। Moreover, since poetry teaches and moveth to virtue, there can be no more fruitful knowledge than this. Poetry जो है वो टीच करती है और मूव करती है हमें वर्चू की तरफ। There can be no more fruitful knowledge, भाई इससे फ्रूटफुल नॉलेज कोई और हो ही नहीं सकती है। आरोप को कर दिया खारिज। चलो आगे, अगला आरोप है poetry पे। The second charge is that poetry is the mother of lies. भाई झूठों की मां, बेहिसाब झूठ बोलते हैं पोएट्स। मेरी बंदी, मेरी बिलवेड सबसे बेस्ट, इससे ऊपर कुछ नहीं है। सारे ग्रह एक तरफ, पूरी दुनिया एक तरफ, मेरी गर्लफ्रेंड एक तरफ, या फिर मेरा बॉयफ्रेंड एक तरफ, या फिर मेरा क्रश एक तरफ। झूठे हैं पोएट्स, आरोप है भाई, ठीक है, मेरा ये मानना नहीं है, मैं तो खुद एक बड़ा रोमांटिक पोएट हूं। तो सिडनीज फेमस रिटॉर्ट, अब ये क्या बोलता है खारिज, the poet nothing affirms and therefore never lieth. Simple सी बात, जब वो किसी चीज को अफर्म ही नहीं करा, ठीक है यार मेरी बिलवेड बहुत सुंदर है, तो वो मेरे एक इमोशंस है ना, मेरे, मेरी फीलिंग्स है यार, फीलिंग को समझो। मैं कोई ये सबूत तो नहीं दे रहा ना लिख के कहीं रिटर्न में कि भाई ये है तो है, मैं श्योरिटी नहीं दे रहा, मेरी एक फीलिंग्स है जिसे मैं एक्सप्रेस कर रहा हूं। तो when I am expressing my feelings, तो it means I am not affirming anything, so how can I lie, मैं झूठ कैसे बोल सकता हूं। Unlike the historians, the poet does not claim to be telling the truth. अब जो हिस्टोरियंस है वो तो बोलते हैं जी यही सच है, ताजमहल इतनी तारीख में बना है, शाहजहां ने बनाया है तो बनाया है, आप बदल के दिखा दो, लेकिन वो गलत भी हो सकता है। लेकिन पोएट ऐसे नहीं होते, वो इस तरह से कि फालतू वो फैक्ट्स नहीं देते। He is not relating what is और नॉट। हाँ जी, तो जो पोएट है वो ये नहीं बताता है कि कौन सी चीज है, क्या चीज है या नहीं है, बल्कि what should be और शुड नॉट बी, बल्कि वो बताता है कि चीजें कैसी होनी चाहिए और कैसी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। He is writing not affirmatively but allegorically and figuratively. हाँ, पोएट लिखता है लेकिन वो अफर्म नहीं करता है, बल्कि एलिगरी उसमें यूज करता है, कोई शिक्षा वाली बात, या फिर सिंबॉलिकली लिखता है, उसमें फिगर्स ऑफ स्पीच यूज करता है, ऐसी ऐसी चीजें यूज करता है। जरूरी नहीं है कि वो हर चीज को अफर्म कर रहा है। आरोप कर दिया खारिज। अगला आरोप कि भाई poetry जो है इट अब्यूजेस मेंस विट, कि poetry जो है ना इंसान के दिमाग को ना खाली कर देती है, गोबर गणेश बन जाता है आदमी। वैसे तो गणेश भगवान है, लेकिन फिर भी ये जो गोबर गणेश वाली बात है, ये फिर भी सोसाइटी में प्रेवलेंट है, जो कि नहीं होनी चाहिए, वो भगवान है। तो अब्यूजित कि भाई इंसान की जो दिमाग पे वो असर डाल देता है, उससे इंसान की जो होशियारी है, विट है, खत्म हो जाती है। ट्रेनिंग इट टू वॉन्टन होता है किसी को हर्ट करना, सिंफुलनेस मतलब कि पापी, एंड लस्टफुल लव, वो इंसान को पापी बनाता है, क्रूअल बनाता है और लस्टी बनाता है। लस्टफुल लव उसके अंदर आ जाता है। तो मतलब कि एक हिसाब से poetry जो है वो इंसान को बिगाड़ देती है, इट स्पॉइल्स ह्यूमन्स विट। ये आरोप है जी, अब कैसे खारिज होता है देखते हैं। The fault here says Sidney, यहां पर गलती पता है क्या है, that is with particular poets who have abused their art, not with the art itself. अरे भाई ठीक है, मैं मान गया कि poetry गलत है, लेकिन poetry गलत नहीं है, बल्कि वो पोएट्स गलत है जो घटिया बातें करते हैं। मर्द सारे घटिया नहीं है। आपके घर में बाप भी है, भाई भी है, क्या वो घटिया है? क्या वो बेशरम है? नहीं, मर्द सारे घटिया नहीं, लेकिन कुछ मर्द ऐसे हैं जो गलत काम करते हैं, जिससे कि पूरी मर्द कम्युनिटी को आप गलत नहीं बोल सकते हैं। आप उन मर्दों को गलत बोलो, तो यही वही वाली बात है कि आप आर्ट को अब्यूज मत करो। पोएट्स जो है वो अब्यूज करते हैं आर्ट को, इसका मतलब ये नहीं कि आर्ट अब्यूसिव है, आर्ट गाली दे रहा है किसी को, या फिर आर्ट बुरा है, ठीक है। तो वो चीज इसने इसका जवाब दिया, बहुत ही अच्छा जवाब है। It is not that poetry abuseth man's wit, but that man's wit abuseth poetry. बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात लगी है मुझे कि इस, ये बात बहुत गलत है कि poetry अब्यूज करती है मैन के विट को, मतलब कि उसके दिमाग को वो बिगाड़ती है, बल्कि इंसान का दिमाग है जो poetry को बिगाड़ता है। poetry दिमाग को नहीं बिगाड़ती है, लेकिन जिसका दिमाग खराब होता है, जिसकी सोच घटिया होती है, वो poetry को अब्यूज करता है। तो उसको बोलो ना, poetry को क्यों बोल रहे हो भाई? उस इंसान को बोलो कि तूने गलत किया है, poetry को क्यों गलत बोल रहे हो? प्लेटो साला, ठीक है। तो सिडनी जो है मानता नहीं। Even the word of God says Sidney, यहां तक कि भगवान का जो शब्द है ना, भगवान की जो बातें हैं, वाणी है, when abused can breed heresy and blasphemy. अगर आप भगवान की बोली हुई बातों को अगर आप मॉडिफाई और मैनिपुलेट करते हो, so that can also be harmful, वो भी हेरेसी और ब्लास्फेमी बन सकती है। हेरेसी मतलब कि जब आप किसी बिलीफ के अगेंस्ट हो जाते हो, बिल्कुल ब्लास्फेमी तो पाप हो गया ना बिल्कुल ही। तो ये बात है, इसीलिए घटिया बातें नहीं करनी। क्यों? क्योंकि आप आर्ट को गाली नहीं दे सकते, आर्टिस्ट को गाली दो, बात खत्म, आरोप खारिज। लास्ट आरोप, ये तो दिल पे ले लिया मैंने भी आरोप यार। The final and perhaps most serious Charge that Sidney confronts is that Plato banish, हाँ साला प्लेटो भाई तूने पोएट्स को बैनिश कर दिया अपनी आइडियल रिपब्लिक से। As a philosopher Plato was a natural enemy of poets. तो सिडनी सजेस्ट करता है, ठीक है, तो ये भी एक आरोप है एक हिसाब से, पोएट्स को ही निकाल दिया यार, वो बोलता है भाई चाहिए ही नहीं पोएट्स मुझे अपने रिपब्लिक में, है ना। तो अब प्लेटो बेचारा यहाँ थोड़ा सा सॉफ्ट स्पोकनली क्या कहता है कि प्लेटो जो है ना, he oppose the abuse of poetry rather than the art itself. इसने बोला कि ठीक है, उसने poetry के अब्यूज का अपोज किया था, ना कि आर्ट का। यानी कि उसके टाइम में जो पोएट्स थे वो बहुत गंदी बातें लिख रहे थे जिससे कि सोसाइटी के लोगों पे बुरा असर पड़ रहा था। तो he did not abuse art but the artists, ये बात इसने बोली। He charged the poets of his day with promulgating false um, opinions of the gods which might corrupt the youth. जो मैंने बात बोल दी, the dangers of such false belief have now been removed by Christianity आई, तो वहां से वो फॉल्ट्स जो थे वो ठीक हो चुके हैं, लोग थोड़े रिलीजियस हो गए हैं। तो Sidney also cites Plato's dialogue Ion. तो इयॉन जो है प्लेटो ने लिखा है, तो ये बोलता है कि जो इयॉन, इयॉन में ये बात बोलता है, वैसे तो प्लेटो ने भी ये बात बोली है कि जो पोएट है ही इज डिवाइनली इंस्पायर्ड, मतलब कि उस पर भगवान की कृपा है, उसको लिखने की जो शक्ति है, जो म्यूज है, वो भगवान से ही मिलती है, लेकिन जो वो गड़बड़ करता है ना उसके बाद <laughs> वो ठीक नहीं है। तो उसने ये बात बोली है कि जब उसके अपने आर्ट पे ही कंट्रोल नहीं है तो वो हमें क्या सही बातें सिखाएगा, ये प्लेटो ने बात बोली है। तो कहीं ना कहीं वो ये तो मानता है ना कि हाँ डिवाइनली इंस्पायर है पोएट, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं वो अच्छी बात भी बोल रहा है। As giving a divine commendation to poetry, viewing poetry as inspired by divine force far above man's wit. वही बात जो मैंने बताई अभी। He also cites the authority, authority of many great figures who admired poetry. ये बोलता है कि ये लोग हैं जिन्होंने poetry को एडमायर किया, अरिस्टोटल, अलेक्जेंडर, प्लूटार्च, सीजर। ठीक है जी, खारिज हो गए ना सारे आरोप। अब आगे चलो। Sidney like Shelley and Wordsworth sees the poet as being separate from society. Wordsworth था ना, हर चीज नेचर में ही देखता था, नेचर को पूछता था, पैंथीज्म, ठीक है। तो ये बोलता है, सिडनी के भी ऐसे ही व्यूज है कि जो एक पोएट होता है वो सोसाइटी से थोड़ा सेपरेट होता है, वो किसी बंधन में नहीं बंधा होता, वो नेचर को एक हिसाब से सोर्स मानता है। एक नेचर जो है एक एम्पिरिकल वर्ल्ड होता है, यानी कि जहां से वो आइडियाज लेता है ऑब्जर्व करके, ठीक है। तो इसीलिए जो इसमें क्या देखो क्या लिखा है इसने, that poet is not tied to any subjection, कहीं किसी भी उसमें बंधा नहीं होता है, वो बिल्कुल आजाद पंछी होता है, ठीक है। द पोएट कैन इन्वेंट, वो इन्वेंट कर सकता है, and thus in effect grows another nature, कि वो नेचर को जन्म देता है नेचर से ही सीख के। तो ऐसी सी बातें हैं। एक इसने बात बोली है सिडनी ने, that there is no art delivered to mankind that hath not the works of nature for his principal object, कि भाई ऐसा कोई भी आर्ट नहीं है जो मैनकाइंड को दिया गया है जिसमें कि नेचर की बात ना हो, जिसमें कि नेचर के जो वर्क्स है उसको एज एन ऑब्जेक्ट यूज ना किया होगा, मतलब कि जिसमें नेचर की इंस्पिरेशन ना हो, नेचर से इन्फ्लुएंस होकर जो ना लिखा गया हो, ऐसा कोई भी वर्क ऑफ आर्ट नहीं है और ना ही होना चाहिए। ठीक है जी, लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा। Sidney's doctrine presents the poet as creator. ये बोलता है कि पोएट जो है वो एक क्रिएटर है। The poet's mediating role between two worlds. हाँ जी, ये बोलता है कि पोएट जो है एक मीडिएटिंग का रोल करता है, बीच में मीडिएटर का काम करता है, किसके बीच में? ट्रांसेंडेंट फॉर्म्स और हिस्टोरिकल एक्चुअलिटी। ट्रांसेंडेंटलिज्म होता है, ट्रांसेंडेंस चीज होती है जो कि बियॉन्ड रियलिटी होती है, बियॉन्ड या फिर स्पिरिचुअल, बहुत ही स्पिरिचुअल, कोई ऑर्डिनरी से ऊपर बियॉन्ड चीज होती है, ठीक है। तो और हिस्टोरिकल एक्चुअलिटी की तो मैंने बात कर ही ली, अभी हिस्ट्री की जो बात की, ठीक है, फैक्ट्स और पास्ट जो भी है, तो इनके बीच में जो है मीडिएटिंग रोल कौन अदा करता है? एक पोएट, जो कि क्या है? क्रिएटर, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं न्यू प्लेटोनिक डॉक्ट्रिन पे भी विश्वास करता है, कहीं ना कहीं न्यू प्लेटोनिक मतलब कि प्लेटो के जो आइडियाज थे उनकी बात हो रही है, उसका इन्फ्लुएंस दिख रहा है सिडनी पे, लेकिन प्लेटो के कुछ आइडियाज भी है जिनको उसने, उसके अगेंस्ट भी उसने बात की और डिफेंड भी किया है। अब एमिनेशन क्या है? एमिनेशन का मतलब है, एमिनेशन का मतलब कि क्रिएशन, कि कहां से कॉस्मोलॉजी का वैसे ये वर्ड है, तो पहले बिग बैंग थियरी थी, ऐसा माना जाता था कि जो यूनिवर्स था इतना छोटा सा बिंदु था वो फटा और यूनिवर्स इतना फैल गया, बहुत ज्यादा फैल गया, ठीक है। ये गैलेक्सीज बन गई, एंड्रोमेडा गैलेक्सी जो हमारे पास है, मिल्की वे गैलेक्सी जिसमें हम रहते हैं, ये स्टार, सोलर, ये सारी क्या है, मतलब कि क्रिएशन, एमिनेशन, किसी चीज की उत्पत्ति, ठीक है। तो प्लेटो का मानना था कि जो किसी भी चीज की उत्पत्ति है वो गॉड से है, गॉड के दिमाग में कोई आइडिया आ रहा है, फिर आर्टिस्ट के दिमाग में आ रहा है, फिर हमारे पास आ रहा है, तो उत्पत्ति वहां से है, तो वो आइडिया है। तो Apology contains only elements of Neo Platonism without adhering to the full doctrine. मतलब कि पूरी तरह सिडनी बोलता नहीं है कि हाँ इसमें न्यू प्लेटोनिज्म को अडॉप्ट कर रहा हूं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमें उसका इन्फ्लुएंस इसमें नजर आता है। हाँ जी, लास्ट में कोटेशन आपके लिए लेके आया हूं उसी बंदे की जिसकी पहले बात की थी, बड़ी अच्छी है। ये क्या बोलता है, that Sidney's real poem was his life, कि असली जो पोएम थी ना उसकी अपनी लाइफ थी, and his teaching was his example. जो उसकी टीचिंग थी, जो उसने लिखा, वो एक एग्जाम्पल है जो रियल poetry का एग्जाम्पल है, जो कि खुद की उसकी लाइफ थी। बात खत्म। Thank you for notes, check that link in description. और मेरा एक ना व्लॉगिंग चैनल भी यार, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक चेक कर लेना, व्लॉग्स देखना यार, मेरे अच्छे व्लॉग्स बनाता हूं मैं, आप मुझे हेल्प करो कि वो चैनल भी ग्रो हो जाए। तो टाइम तो मुझे कम लगता है व्लॉग्स डालने का, लेकिन फिर भी जितना भी लगता है मैं डालता रहूंगा। तो थैंक यू सो मच, और मुझे कुछ नहीं बोलना है, बाय, नमस्कार।